हेई मैं फैमली, वेलकम तो मैं चैनल, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ म्यूजिकल इंस्टुमेंट के नेम्स, हमने कई दफ़ा इसे बजाते हुए देखा है या फिर सुनते हैं हम इसे अकसर टीवी में देखा है, इर्दगिर्द, जब भी functions होते हैं तब हम देखते हैं, कई सारे इंस्टुमेंट जो होते हैं, वह बजाने के इस्तिमाल में आते हैं पर हमें इसके जो नाम हैं, वह कुछ के नाम नहीं मालूम होते हैं, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको musical instrument के नेम, हिंदी और इंग्लिश दोनों में बताओंगी कि उसे हिंदी में क्या कहते हैं और इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, तो आज का हमारा सबसे पहला जो musical instrument है, वह है शंक शंक, शंक जो होता है, वह पूजा या फिर देहार वेगरा में बचाने के लिए इस्तिमाल किया जाता है अक्सर, तो शंक को हम लोग कॉंच कहते हैं, कॉंच शंक को इंग्लिश में कॉंच कहते हैं, कॉंच, C-O-N-C-H, कॉंच कॉंच को हिंदी में शंक कहते हैं, हमारा जो दूसरा musical instrument है, वह है symbol, C-Y-M-B-A-L, symbol symbol, मतलब इसे हम हिंदी में कहते हैं, मजीरा, मजीरा एक बजाने की instrument होती है, musical instrument काफी मधूर इसमें से ध्वानी निकलती है, तो मजीरा को इंग्लिश में symbol कहते हैं, C-Y-M-B-A-L, symbol हमारा जो अगला musical instrument है, वह है tom-tom, tom-tom, tom-tom को हिंदी में धोलक कहा जाता है, धोलक एक बहुत ही common musical instrument है, हम सभी ने देखा होगा, अक्सर ये बूजा में या फिर मतलब कहीं भी इसका इस्तमाल किया जाता है, जहां भी music से related कोई भी चीज हो रही हो, तो धोलक का इस्तमाल जरूर किया जाता है, तो धोलक जो होता है, उसे हम English में tom-tom कहते हैं, tom-tom, हमारा जो अगला musical instrument है, वह है banjo, banjo, य हम हिंदी और English दोनों में banjo के ही नाम से जानते हैं, इसका कोई English का कोई different name नहीं होता है, इसे हिंदी English दोनों में banjo ही कहा जाता है, हमारा जो अगला musical instrument है, वह है clarinet, clarinet को हिंदी में शहनाई कहा जाता है, शहनाई जगसर, साधी विवाह के समय इस्तमाल किया जाता है, साध इसकी जो trend है, वह काफी कम हो गई है, पर पहले इसकी trend बहुत जादा थी, अगर बात करें राजा महराजा की, तो उस वक्त कोई भी खुशी की महल हो, या फिर कोई भी function हो राजा महराजा के महल में, तो शहनाई आवश्य बसता था, पर अब इसकी जो trend है, वह थोड़ी सी या फिर धोल, एक गाना है, नगार संग धोल बाजे, उसमें जो नगारे का इस्तमाल किया गया है, आपने उस वीडियो में, उस गाने में नगारे को जरूर देखा होगा, यह काफी बड़े साइच का होता और एक इसे stick से बजाया जाता है, इसे बजाने के लिए काफी stamina की भी जरूरत होती है, तो नगारा या फिर धोल को इंग्लिश में drum कहते हैं, हमारा जो अगला musical instrument है, वो है harp, harp, harp को हिंदी में सारंगी कहते हैं, यह इक काफी मधूर musical instrument है, इससे काफी मधूर आवाज हमें सुनते हैं, तो सारंगी को इंग्लिश में harp कहते हैं, H-A-R-P, harp हमारा जो अगले musical instrument है वो है guitar गिटार आज को आज की समय में काफी जाधा प्रचली थे और काफी trend में भी है गिटार अपने कई गानों में सुना है कई सारे जो singers होते हैं वो गारने के साथ-साथ गिटार भी बजाते हैं साथ में live shows या फिर recording वे गज़े सारे टाइम तो गिटार हिंदी इंग्रिश दोनों में गिटार को गिटार ही कहा जाता है इसका कोई डिफरेंट नहीं होता अलग-अलग दोनों में ही गिटार को गिटार कहा जाता है हमाय जो अगला musical instrument है वो है बांसुरी या फिर बंसी बांसुरी या फिर बनसी यह एक बहुत ही प्रियह musical instrument है इनषी का और उनका नाम है श्री खृष्ण जी का तो बांसुरी या फिर बनसी को इंग्रिश में flute कहते हैं flute F-L-U-T-E flute बांसुरी या फिर बनसी हमारे जो अगले musical instrument है वो है drumlet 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 को Hindi में डुगडूगी कहा जाता है डुगडूगी एक छोटा सा instrument होता है जो बजाया जाता है और इसे हम English में Drumlet कहते हैं हमारा जो अगला musical instrument है वो है Violent Violent काफी ही मतलब शान्त तरीके से या फिर इसके जो धौनी होती है वा काफी मधूर होती है और या काफी शान्त फिल कराता है जब भी आप इसे सुनेंगे तो Violent Violent को Hindi में Bela कहा जाता है Bela Bela Violent तो आज के वीडियो में बस musical instrument के लिए इतना ही मैंने सारे musical instrument आपको बता दिये हैं लगबग जो जिसे हम commonly नहीं जानते हैं उसके नाम से English में तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर वीडियो पसंद आए तो Like जरूर कर दे वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे मिलते हैं ऐसे ही कुछ Interesting वीडियो के साथ अगली बार तब तक के लिए थाइंक यू धाने बाद टेक क्या बाई